हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। भाई आज हम बात करने वाले हैं जो कॉमन तीन गलती होते हैं C VC बनाते टाइम में, उस गलती को आपको नहीं करना है। ठीक है भाई, उस गलती को आपको नहीं करना है। और क्या रहने वाला है सही तरीका, उस गलती को कैसे सुधार करना है और C VC आप कैसे बनाना है, ये गलती को सुधार करोगे आप तो ही आप Rank 1 लाएंगे और अच्छा विनिंग करने वाले हैं। ठीक है भाई, बेसिक सी बात है, सभी लोग आप अगर देखेंगे या खुद पर अनुभव भी किए होंगे तो होता क्या है भाई, जब आप टीम बनाते हैं 11 प्लेयर लेकर के, उसमें क्या होता है कि आपका 8 खिलाड़ी जो है या फिर 9 खिलाड़ी, ठीक है भाई, ये दो आपको जो 8-9 खिलाड़ी है ये आपको बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन होता क्या है, नॉर्मल सभी में ऐसा मिस्टेक होता है, वो आपका सी और VC, जो C VC रहते हैं मतलब 1 और 2 खिलाड़ी, ठीक है भाई, जो आपका C VC वाला है ये खिलाड़ी आपका नहीं चलता है, मतलब आपका 8-9 खिलाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन जो C VC है भाई वो आपका नहीं चलता है। ठीक है, आपने ये खुद अपने पे अनुभव किया होगा या अपने फ्रेंड सर्कल में जहाँ पे भी आप देखे होंगे, ये गलतियाँ अक्सर होती है। ठीक है भाई, आपका 8-9 खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है और 2 खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म नहीं किया, वो C VC वाले। तो आप क्या करते हैं, आप C VC जो बनाते हैं वो गलत चुन लेते हैं, ठीक है, गलत बना लेते हैं। तो ऐसा गलती जो तीन तरीके की गलती होते हैं जिसके वजह से आप C VC अच्छे से नहीं यहाँ पर ढूंढ पाते हैं और अच्छे से नहीं बना पाते हैं, जिसके वजह से आपका 8 खिलाड़ी जो है वो अच्छा परफॉर्म करता है, 9 खिलाड़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं, लेकिन जो 2 खिलाड़ी हैं कैप्टन और Vice captain वाले, वो आपका फॉल्स हो जाता है और आप रैंक में अच्छे रैंक नहीं ले पाते हैं और चले आते हैं आप बैक में। ठीक है भाई, तो उन तीनों गलती को आपको सुधारना है। उसके बाद जब आप टीम बनाएंगे भाई तो आपका टीम अच्छा बनेगा और गारंटी आप अच्छा विनिंग करके जाएंगे यहाँ से। कोई भी मैच चल रहा होगा, कैसे भी चल रहा होगा, बस ये तीन लॉजिक को आपको देखना है और ये तीन जो गलती होती है भाई, इस गलती को आपको सुधारना है, तो ही आप अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे और यहाँ पे Rank 1 लाएंगे, अच्छा विन करके जाएंगे। ठीक है भाई, तो चलिए अब बात करते हैं कि वो तीन गलती क्या है, उसे अपने टीम में कैसे सुधार करना है, आप कैसे सुधार कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक मैच है, ठीक है भाई, आप कोई भी मैच अगर लगाते होंगे Dream 11 में, कोई भी मैच चलता होगा, चाहे वो इंडिया का हो, पाकिस्तान का हो, ऑस्ट्रेलिया का हो, साउथ अफ्रीका का हो, इंग्लैंड का हो, या फिर आप T20 हो, या फिर ODI हो, ठीक है भाई, या फिर IPL हो, या जो भी मैच हो, T20 world cup हो, उसमें आप अच्छा परफॉर्म करेंगे, C VC को अच्छे से चूज़ करेंगे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर PR versus JSK के बीच में मैच चल रहा है, ठीक है भाई, इसमें जो हम टीम बनाएंगे, टीम बनाते वक्त वहीं पर हमको डिसाइड करना होता है कि जो हमारा कैप्टन रहेगा वो सही रहेगा या नहीं रहेगा, ठीक है भाई। तो क्रिएट टीम पे आते होंगे। अब देखिए जो हम कॉमन यहाँ पर गलती देखेंगे वो देख लेते हैं, ठीक है भाई। जैसे कि आप यहाँ पे प्लेयर चुनते होंगे तो यहाँ पर हम प्लेयर चुन लेते हैं, ठीक है। जैसे आप चुनते होंगे उसी तरह हम भी चुन रहे हैं। जो पहला गलती होता है उस पर हम फोकस करेंगे, उसके बाद सेकेंड गलती पर, फिर थर्ड गलती पर जाने वाले हैं, ठीक है। तो देखो भाई यहाँ पर हम प्लेयर चूज़ कर लिए, ठीक है, प्लेयर चूज़ कर लिए। अब जो पहला गलती होता है वो हम देखते हैं। यहाँ पर देखेंगे, हम प्रीव्यू वाले पे चलते हैं। अब यहाँ पे देखेंगे भाई, उससे पहले हम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए पिच जो है वो बैटिंग फ्रेंडली है और गुड फॉर पेसर है। अब यहाँ पे स्पष्ट नज़र आ रहा है भाई जो पिच रहने वाला है वो बल्लेबाजी के पक्ष में जाता है। अब जो हम नॉर्मल बेसिक सी गलती करते हैं वो क्या करते हैं, बैट्समैन को ड्रॉप करते हैं और चलते हैं हम बॉलर में। बहुत सारा बॉलर लेते हैं, छः बॉलर लेके चलते हैं या पांच बॉलर लेकर के चलते हैं, ठीक है भाई। कॉमन गलती ऐसा होता है, आप पिच रिपोर्ट जाने नहीं और आ गए बॉलर को ले लिए। अब बॉलर में किसको लेना था, यहाँ पे देखिए है यहाँ पर पेसर, ठीक है। अब क्या किया, यहाँ पर स्पिनर ले लिए। अब भाई यहाँ पे स्पष्ट बताया जा रहा है कि पेसर विकेट निकालेगा और आप जा रहे हैं स्पिनर को लेकर के। बैटिंग फ्रेंडली पिच है, आप बैट्समैन को कम कर रहे हैं और बॉलर को ज़्यादा ले रहे हैं, तो क्या आप कभी Rank 1 लाएंगे? आप अपने टीम में C VC इसे बनाकर चल रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि आप बैट्समैन इसे ले लिए और उसके बाद कर दिए C VC बना दिए। C VC आप किसको बना दिए, तो आप इसको यहाँ पर C VC बना दिए, इसको C VC बना दिए। अब भाई यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली है, बैट्समैन ज़्यादा रन बनाएंगे और आप दोनों को यहाँ पर C VC बना दिए बॉलर में, तो कभी आपका Rank 1 नहीं आएगा भाई। बैटिंग फ्रेंडली पिच है और आप बना दिए बॉलर में C VC, ठीक है। तो ये गलती आपको नहीं करना है भाई। सबसे पहले आप बैटिंग फ्रेंडली देख लेंगे, बॉलिंग फ्रेंडली है या बैटिंग फ्रेंडली है, उसके हिसाब से आप डिसाइड करेंगे। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर जो पिच है वो है बैटिंग के फेवर में, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो C VC चूज़ करेंगे वो जाएंगे यहाँ पर चलेंगे और C VC बनाएंगे। एक खिलाड़ी को हम बैट्समैन में लेकर के चलेंगे, ठीक है भाई, बैट्समैन में लेकर के चलेंगे तो हम बैट्समैन बना देंगे। उसके बाद एक खिलाड़ी को या तो आप ऑलराउंडर में चले जाइए या फिर एक बॉलर में चले जाइए। बॉलर में किसके साथ जाना है, जो पेसर होंगे, तो पेसर को आप यहाँ बना दीजिए। अब प्रीव्यू वाले पे आइए। अब देखिए यहाँ पे भाई टीम का जो कॉम्बिनेशन होगा, अक्सर आप देखे होंगे जो बैटिंग बैटिंग फ्रेंडली पिच होता है, जो बैटिंग फ्रेंडली पिच होता है भाई, बैटिंग फ्रेंडली का जो लॉजिक है वो आप समझ जाइए। बैटिंग फ्रेंडली लॉजिक ये होता है भाई, जो आपका अगर वो बैट्समैन आया बैटिंग बैटिंग करने के लिए, तो आप देखे होंगे वो यहाँ पर देखेंगे आप पूरा ऑल आउट नहीं होता है। ऑल आउट मतलब 11 खिलाड़ी आउट नहीं होते हैं बैटिंग फ्रेंडली में। बैटिंग फ्रेंडली में आपको 11 खिलाड़ी जो है ये आउट नहीं होते हैं। आउट कितने तक होंगे? 7 खिलाड़ी, 8 खिलाड़ी, 7 खिलाड़ी या फिर 8 खिलाड़ी आउट होंगे। यही जो है 7-8 खिलाड़ी आपको पूरा ओवर खेल लेंगे, जितने का भी ओवर हो, टी ट्वेंटी हो या ओडीआई हो। तो आपने अक्सर यहाँ पे अनुभव किया होगा, हम अपने रिसर्च और अनुभव से बता रहे हैं, आप भी एक्सपेरिमेंट किए होंगे तो आपको पता होगा जो बैटिंग फ्रेंडली रहती है पिच, उसमें क्या होता है कि आपके टोटल 11 खिलाड़ी ऑल आउट नहीं होते हैं, वो जो है आपका 7 से 8 खिलाड़ी तक ऑल आउट होता है। ठीक है भाई, अब देखो क्या करना है। जैसे मान लीजिए जेसन रॉय पहले बैटिंग करने के लिए आते हैं, ओपनिंग, ओपनिंग करने के लिए आते हैं, मतलब सलामी बल्लेबाज है, उसके जगह पे जो दूसरे नंबर पे आएंगे, जैसे मान लीजिए रिजा, रिजा हेंड्रिक, ठीक है भाई। तो अब क्या करना है आपको, जो तीसरे मतलब तीसरे डाउन पर आएंगे उसे अपने टीम में सी बनाएंगे, मतलब कैप्टन बनाएंगे। ठीक है भाई, कैप्टन बनाएंगे, क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली जो पिच है तो इसमें आपका रन बनेगा अच्छा खासा। ठीक है, या तो तीसरे डाउन का या फिर चौथे डाउन का बनाइए आप अपने टीम में कैप्टन। जो बैटिंग फ्रेंडली रहेगा तब उसमें आप जो बैट्समैन का रहेगा उसे तीसरे या चौथे डाउन वाले को कैप्टन ठोक दीजिए। आपको आप आंख बंद करके कैप्टन ठोक दीजिए उसे। उसके बाद वीसी में आना है और वीसी में करना है किसको होगा ओपनर बॉलर, जैसे मान लीजिए एल विलियम्स एन बर्गर, ये आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए देखने को मिल जाएंगे। जो खिलाड़ी पावर प्ले में बॉलिंग करने के लिए आएगा उसे आप आंख बंद करके वीसी बना देंगे, मतलब Vice captain बना देंगे। तो इससे क्या होगा, मान लीजिए ये खिलाड़ी अगर आपका बॉलिंग करने के लिए आया, बैटिंग फ्रेंडली है, विकेट गिरने का चांस कम है, ठीक है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है विकेट गिर जाता है, विकेट गिरेगा ओपनर का पावर प्ले में तो एक विकेट गिरेगा, ठीक है, लेकिन आपका जो बल्लेबाज है, कैप्टन है, वो तो तीसरे और चौथे डाउन पे आएगा तो उसको चांस मिल जाएगा। अब ये मान लीजिए कि एक विकेट निकाल लिए या चलिए इसको विकेट नहीं मिला, ठीक है, तो दो ओवर इनका मान लीजिए खत्म हो गया। अब यहाँ पे क्या होता है, दो ओवर खत्म हो गया तो पूरा ओवर ये सब खेलेंगे, ठीक है, ऑल आउट नहीं होंगे। तो इनका जब दो ओवर बचेगा डेथ ओवर में, अब जो उस समय में आपका जो विकेट बचा रहेगा तो बल्लेबाज हाईएस्ट रन बनाने के चक्कर में आउट होंगे, गारंटी 110% यहाँ पे ऐसा ही लॉजिक होता है भाई, आपने खुद अनुभव किया होगा। लंबे स्कोर करने के चक्कर में विकेट आपको डेथ ओवर में, मतलब डेथ ओवर कब, 15 ओवर से लेकर और 20 ओवर के बीच में हाई स्कोरिंग यहाँ पर रन होता है, मतलब रन रेट ज़्यादा बढ़ने के चांस रहते हैं और वैसे स्थिति में विकेट गिरता है। जो आपके फास्टर बॉलर होंगे, पेसर बॉलर, और वो जो आएंगे डेथ ओवर में दो दो ओवर लेकर के आएंगे, वो विकेट लेकर के जाएंगे। और यकीन मानिए ऐसा ही लॉजिक काम करता है, ये आपका उस समय में 3 विकेट, 2 विकेट या फिर 4 विकेट निकाल देंगे, आपका वीसी वाला काम यहीं पे ख़त्म कर देंगे। और जो आपका बैट्समैन थे वो अच्छा स्कोर करके शतक भी लगा देंगे और आपका अच्छा यहाँ पर रैंक को मेंटेन करके पॉइंट बना देंगे। तो ये लॉजिक आपको समझना पड़ेगा, ठीक है भाई। ये गलती को आपको सुधार करके इस तरह से आपको अपनाना है, एक गलती को आपको यहाँ पर सुधार करना है, ठीक है भाई। अब जो दूसरा गलती होता है वो क्या करते हैं, दूसरा गलती चलिए हम वो देख लेते हैं।
तो भाई दूसरा गलती जो होता है उसमें क्या होता है, चलिए वो भी हम देख लेते हैं कि दूसरा गलती क्या है। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं दूसरा गलती का। तो दूसरा गलती में क्या होता है, आप जो C VC बनाते होंगे तो वो हम C VC का यहाँ पर देख लेते हैं। अक्सर क्या होता है, जो सभी लोग क्या करते हैं, C VC जाते हैं, दोनों तरफ से आपको कैप्टन और Vice captain जो है वो बॉलर को बना दिए। ठीक है भाई, यहाँ पर पिच कोई सा भी हो वो मैंडेटरी अभी नहीं है, हम आपको जो बता रहे हैं ट्रिक ये जानिए। अब मान लीजिए कि एक तरफ से दोनों को C VC बना दिए, ठीक है, और या फिर क्या करेंगे, इधर से बैट्समैन में C VC बना दिए, मतलब Captain Vice captain batsman को ही दोनों को बना दिए। और कभी-कभी होता है कि जो गलती होती है, दूसरी गलती वो ये करते हैं कि बॉलर में ही उसे C VC बना देते हैं, मतलब कैप्टन और Vice captain. ये कोई लॉजिक हुआ भाई? आप यहाँ पे कभी-कभी होता है कि बैट्समैन में ही C VC बना दिए और कभी-कभी बॉलर में ही दोनों को C VC बना दिए। अब जो गलती है यहाँ पे देखिए भाई क्या करना है, यहाँ पर आप 80% चांस देखे होंगे जो भी टीम हाईएस्ट रैंक लेके आती है, अच्छा पॉइंट बनाती है, Rank 1 लाता है और अच्छा विन करती है, उसका आप 80% में मात्र 20% देखे होंगे। ये हम अपने रिसर्च और अनुभव से बता रहे हैं, आपको भी ऐसा फील हुआ होगा। जो कि जो बॉलर होते हैं या बॉलर में आप C VC बनाएं, इनका कम से कम मात्र 20 या फिर 10% ही आप देखे होंगे ऐसी टीम वाली Rank 1 लाती है। मतलब कैप जो नो बॉलर जो है वही कैप्टन और Vice captain हो, ऐसा मात्र 20 या फिर 10%, ये मात्र ऐसा ही लॉजिक होता है, या 10 या फिर आप देखे होंगे 20%, ऐसा ही टीम जो है वो यहाँ पर Rank 1 लाती है। मतलब 80% आप नहीं देखे होंगे भाई, 80% आप नहीं देखे होंगे। अब यहीं पे मान लीजिए कि हम C VC इसको बना दिए, ठीक है, दोनों बैट्समैन भी बता दिए, इसमें भी आप देखे होंगे मात्र 20% ही ऐसा होता है जो टीम बैट्समैन भी कैप्टन और Vice captain बनाते हैं उसका टीम निकलता है। 80% आप यहाँ पे नहीं देखे होंगे, 80% टीम ऐसा नहीं निकलता है, 20% ही टीम ऐसा निकलता है। तो आपको ये गलती सुधार करना है, आप कभी भी बैटर को ही C VC या फिर बॉलर को ही C VC नहीं बनाना है, ठीक है। आप रोटेट कर लें, एक खिलाड़ी को बैट्समैन में चले जाएँ और एक खिलाड़ी को बॉलर में चले जाएँ, या फिर आप ऑलराउंडर में चले जाएँ, जो अच्छे ऑलराउंडर होते हैं उनके साथ चले जाएं, ठीक है भाई। ये दूसरा गलती आपको सुधार करना है। अब जो तीसरा गलती है भाई वो आप हम आपको यहाँ पर समझा रहे हैं, इसे आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले आप यहाँ पे हम आपको बता दें कि Captain Vice captain होता क्या है और ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों होता है Rank 1 लाने के लिए और Dream 11 में अच्छा यहाँ पर आपको विनिंग कराने के लिए। तो भाई लॉजिक ये है C VC का, यहाँ पे आप देखेंगे choose your captain and vice captain. अब यहाँ पे इनटू यहाँ पे दिखा हुआ है, ठीक है, इनटू दिया हुआ है। इसका मतलब है भाई जो कैप्टन है वो आपको अगर एक पॉइंट दिए नॉर्मल खिलाड़ी, ठीक है, जैसे मान लीजिए जोस बटलर को हमने कैप्टन नहीं बनाया है, ये एक पॉइंट दिए तो यहाँ पे अगर मान लीजिए कोई कैप्टन बना के रखे हुए हैं इसको, तो वो आपको 2 पॉइंट हो जाता है। मतलब यहाँ पर आप देखेंगे जो कैप्टन बना के रखते हैं उनका 1 पॉइंट से सीधा 2 पॉइंट हो जाता है। अब वो लॉजिक यहाँ पर देखना पर यहाँ पे देखने को बनता है। जैसे मान लीजिए जोस बटलर, इसको 32 लाख लोग कैप्टन बना करके चले हुए हैं, तो 32 लाख में यहाँ पर आप देखेंगे जो अगर ये एक रन लेते हैं, मतलब एक पॉइंट देते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, 2 पॉइंट। 2 पॉइंट जो है 32 लाख आदमी का यहाँ पर 2 पॉइंट हो गया। और जो इसे कैप्टन बना करके नहीं चला हुआ है, Vice captain बना करके नहीं चला हुआ है, वहाँ इसका 1 पॉइंट ही रहेगा, ठीक है। अब देखो भाई ये 32 लाख आदमी जो है आपसे आगे बढ़ गए हैं, ठीक है। 72 लाख आदमी यहाँ पर, यहाँ पर देखेंगे, सॉरी 68 लाख देखेंगे तो वो पीछे रह गए हैं। अब ये जो बत्तीस यहाँ पर 32 लाख लोग हैं वो आगे हैं, यहाँ पर देखेंगे जो 68% लोग हैं इससे, ठीक है। तो यहाँ पर पॉइंट को कवर कर रहे हैं आपको, तो 32 लाख लोग करके यहाँ पर चले हुए हैं इसको। अब यहाँ पर देखेंगे जो Vice captain होता है वो आपको अगर एक पॉइंट देते हैं तो वो पॉइंट बनता है आपका 1.5 पॉइंट, ठीक है, 1.5 पॉइंट बनता है। तो ये इस तरह से काम करता है। अब देखिए गलती जो होती है वो क्या गलती होती है, जैसे मान लीजिए जोस बटलर, इसको 32% लोग करके चले हुए हैं, इसको सभी लोग आंख बंद करके कैप्टन बनाएंगे, ठीक है। लेकिन आपको ये गलती नहीं करना है, आपको ऐसा काम बिल्कुल भी नहीं करना है, ठीक है भाई। अब देखो यहाँ पर जो Vice captain बना के रखे होंगे वो देखिए 16% लोग, और यहीं पर देखेंगे आप 12% लोग, ठीक है। आंधुन लोग आंख बंद करके ऐसा काम कर रहे हैं। लेकिन अब जो आपको गलती सुधार करना है, देखो भाई ज़रूरी नहीं है कि जो बड़े खिलाड़ी हैं जो हमेशा अच्छा ही करेंगे, ठीक है। मान लीजिए कि अगर आप इसको लेकर चलेंगे तो सबका कंपटीशन आपके साथ रहेगा, कंपटीशन आपका सबका साथ रहेगा, सबका चलने वाला है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो ट्रिक और दिमाग लगाना है भाई, जो गलती सुधार करना है वो करना है ये। जैसे मान लीजिए जोस बटलर है, इसको आपको कैप्टन नहीं बनाना है। कैप्टन अगर आप नहीं बनाते हैं, मान लीजिए कि ये मेंटेन ही पॉइंट देकर चले, 20 पॉइंट या 30 पॉइंट ही दिए, अगर ये नहीं चले, ऐसा मान लीजिए अगर 30 पॉइंट दिए या नहीं चले, तो अब आपका क्या हुआ, ये नहीं अगर चले, जो आप में मान लीजिए कि इनका सिलेक्शन है 95%, 95% मतलब 95 लाख, और जो कैप्टन है 32 लाख, ठीक है भाई। अब यहाँ पे ध्यान दो, जो 32 लाख है और यहाँ पे 95 लाख है। सबसे पहली बात, अगर ये नहीं चलेंगे तो यहाँ पे जो आपका 95 लाख आदमी है उसका कंपटीशन यहीं पे ख़त्म हो गया आपके साथ। अब आप जो 95 लाख आदमी है उससे आगे बढ़ गए हैं, ठीक है। अब यहीं पर देखते हैं 32 लाख जो कैप्टन बना करके रखे हुए हैं, अब 32 लाख आदमी कैप्टन में भी आपसे पीछे हो गए हैं। आपका यहाँ पर जो है इसका जो है कंपटीशन वो यहीं पे हार गए, ये पीछे चले गए, आप निकल गए आगे। तो ये बेनिफिट होता है अगर आप हाईएस्ट सिलेक्शन वाले को ड्रॉप करके चलते हैं कैप्टन या Vice captain में तो, ठीक है। तो ये आपको ये गलती नहीं करना है। अब क्या करना है भाई, अब बोलेंगे कि भाई अब इसे नहीं लेकर चलेंगे तो किसे लेकर के चलेंगे। देखिए आपको जो बड़े खिलाड़ी होते हैं, जो पॉइंट देते हैं, वो आपको कभी भी Rank 1 नहीं दिलाएंगे भाई। वो आपके रैंक को मेंटेन रखते हैं, वो आपके रैंक को मेंटेन रखेंगे, ना कि आपको Rank 1 दिलाएंगे। जो लोएस्ट सिलेक्शन वाले खिलाड़ी होते हैं उसे आपको कैप्टन बनाना है, वो आपको Rank 1 रैंक 2 लाएंगे और अच्छा विन कराएंगे, ठीक है भाई। तो थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा, जो पंटर खिलाड़ी होंगे उसे अपने टीम में इस्तेमाल करके चलना पड़ेगा। अब देखो भाई यहाँ पर क्या करना है आपको। अब ऐसा नहीं है कि हम अचानक से ही यहाँ पर हम ड्रॉप कर दें, सबसे लोएस्ट सिलेक्शन वाले खिलाड़ी को चले जाएँ, नहीं, ऐसा भी नहीं करना है भाई। ऐसा भी क्या होगा कि मान लीजिए कि अगर ये मेरा नहीं चला ये, तो हम अचानक से मेरा टीम जो है वो पूरा कंपटीशन से सबसे हम हार गए और पीछे चले गए, अब मेरा ऊपर जाने का चांस बिल्कुल ही ख़त्म हो गया। तो ऐसे खिलाड़ी को बनाना है जिसका फॉर्म अच्छा था, ठीक है, लेकिन उनको कम परसेंट लोग लेकर के चल रहे हुए। जैसे मान लीजिए यहाँ पर रिजा हेंड्रिक अच्छे खिलाड़ी है, आप जानते होंगे अच्छे खिलाड़ी हैं, कोई भी टीम में हो आप जानते होंगे कि ये खिलाड़ी अच्छा है और इसको कम लोग लेकर के चले हुए हैं। अचानक से हम लोएस्ट सिलेक्शन वाले को भी नहीं ले सकते हैं और हाईएस्ट सिलेक्शन को भी नहीं लेकर चलेंगे। जिसका सिलेक्शन कम है उसे अपने टीम में कैप्टन बनाइए, ठीक है। और Vice captain में आप ऐसे बनाइए जो इससे भी कम हो या फिर आप इसके मेंटेन में हो। जैसे मान लीजिए एन बर्गर, ठीक है, हम इसे बना देंगे Vice captain. तो आपको ऐसे खिलाड़ी को बनाना पड़ेगा जिसका परफॉर्मेंस लगातार अच्छा आ रहा हो, लेकिन ज़्यादा लोगों ने उसे कैप्टन और Vice captain नहीं बनाया है। ये खिलाड़ी अगर थोड़ा सा भी बेहतर खेलेंगे तो 100% लिख कर ले जाइए यहाँ से, आपका Rank 1 आना पक्का है और आप अच्छा विनिंग करेंगे। तो ये ट्रिक को आपको आप अपनाना है और ऐसा गलती आपको नहीं करना है। तो उम्मीद करते हैं कि दोस्तों आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक करके जरूर जाइएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।